बेटे को क्रिकेटर बनाने के लिए पिता को गंवानी पड़ी थी दो बार नौकरी। कोचिंग के लिए 40 किलोमीटर स्कूटर पर बैठकर ले जाते थे छोड़ने। गरीबी का हाल यह था कि चार सौ रुपए की गेंद खरीदने के नहीं थे पैसे। पुरानी गेंदों को खरीद कर करता था प्रैक्टिस, अब ipl ने बदली तकदीर। ipl 2023 के मिनी ऑक्शन में चार खिलाड़ियों पर जमकर पैसों की बारिश हुई है। साढ़े अट्ठारह करोड़ रुपए तक खिलाड़ियों की बोली लगी। इस बीच कुछ युवा प्लेयर्स की किस्मत भी चमक उठी। छह करोड़ रुपए की धनराशि तक भारत के युवा प्लेयर खरीदे गए। कई युवा प्लेयर्स तो ऐसे हैं जो बेस प्राइस पर ही ले लिए गए। मतलब इन खिलाड़ियों को 20 लाख रुपए मिलने वाले हैं। आज हम आपको इस वीडियो में एक ऐसे खिलाड़ी की चर्चा करेंगे जिनके लिए 20 लाख की धनराशि काफी अहम है। वजह यह है कि ये युवा प्लेयर बहुत गरीबी से सफर करता हुआ यहाँ तक पहुंचा है। जैसा कि मीडिया रिपोर्ट में आया है कि इस युवा प्लेयर के सामने एक ऐसा समय भी था कि खेलने के लिए गेंद तक नहीं थी। गेंद का प्राइस चार सौ रुपए था। पिता के पास इतने पैसे नहीं होते थे कि नई गेंद खरीदी जा सके। अक्सर ऐसा होता था कि पिता इस युवा प्लेयर के लिए चार सौ रुपए में कई पुरानी गेंद खरीद कर लाते थे, फिर ये युवा प्लेयर उसी से प्रैक्टिस करता था। इस युवा प्लेयर के संघर्ष की चर्चा को और आगे बढ़ाया जाए, इससे पहले ipl को बुरा कहने वालों के लिए कुछ नसीहतें भी जरूरी है। भारतीय क्रिकेट फैंस में बहुत से लोग अक्सर ipl को गाली दिया करते हैं। फैंस का मानना है कि ipl के आने के बाद भारतीय टीम का प्रदर्शन बहुत खराब हो गया, लेकिन इस बात से कोई भी इनकार नहीं कर सकता कि ipl ने अब तक दो दर्जन से अधिक युवा प्लेयर भारतीय टीम को दिए हैं। कुछ खिलाड़ी ऐसे भी हैं जो ipl की वजह से ही अपने गरीबी के दिनों को दूर कर पाए। अब इस लिस्ट में एक नाम आंध्र प्रदेश के युवा प्लेयर शेख रशीद का जुड़ गया है। चेन्नई सुपर किंग्स ने आंध्रा के युवा बल्लेबाज पर बोली लगाई है। टीम ने शेख रशीद को 20 लाख रुपए में खरीदा है। वो 2022 अंडर 19 वर्ल्ड कप जीतने वाली भारतीय टीम के उपकप्तान थे। उन्होंने टूर्नामेंट के चार मैच में 201 रन बनाए थे। 18 साल के शेख रशीद एक सामान्य परिवार से आते हैं। उनका पैतृक शहर आंध्र प्रदेश का गुंटूर है। रशीद को यहां तक पहुंचाने में उनके पिता शेख बालिश वली का अहम योगदान रहा है। अपने बेटे को मदद करने के लिए पिता की नौकरी दो बार गई। वो अपने बेटे को रोजाना स्कूटर पर बिठाकर 12 किलोमीटर ले जाते। वो वहां उन्हें थ्रो डाउन करवाते। फिर वो जब उन्हें मंगलागिरी लेकर जाते तो ये दूरी उनके घर से 40 किलोमीटर की थी, जहां रशीद राज्य और जिला स्तर के कोच के साथ ट्रेनिंग करते थे। इसके चलते उनके पिता शेख बालिश वली को ऑटोमोबाइल फर्म में नौकरी छोड़नी पड़ी। रोज बेटे की ट्रेनिंग की वजह से वो काम पर लेट हो जाते। रशीद के करियर को बनाने के लिए पिता के सामने आर्थिक चुनौतियां भी थी। उन्हें अपने बेटे का करियर बनाने के लिए काफी मेहनत करनी पड़ी। उन्होंने अंडर 19 वर्ल्ड कप के बाद कहा था, मुझे कम से कम दो बार काम पर आने से मना किया गया। बालिश वली ने याद करते हुए बताया कि हर गेंद करीब चार सौ रुपए की आती थी और किट भी काफी महंगी थी, तो मैंने उसे सिंथेटिक गेंद से प्रैक्टिस करवानी शुरू की। उस कीमत पर हमें तीन चार सिंथेटिक गेंद मिल जाती थी। बता दें कि शेख रशीद के सफर में भारतीय टीम के पूर्व मुख्य चयनकर्ता एम एस के प्रसाद का अहम योगदान रहा है। एम एस के प्रसाद ने आंध्र प्रदेश में राज्य एसोसिएशन के क्रिकेट ऑपरेशंस के निदेशक पद पर रहते हुए ग्रामीण इलाकों में तीन एकेडमी तैयार करवाई। इसका उद्देश्य छोटे शहरों में मौजूद प्रतिभाओं को तलाशना और तराशना था। रशीद उसी ढांचे का एक चेहरा है जिसका उद्देश्य कम सुविधाएं प्राप्त प्रतिभाशाली बच्चों में छुपी प्रतिभाओं को सामने लाना है। एम एस के प्रसाद ने अंडर 19 वर्ल्ड कप के बाद कहा था कि उनके पिता को काफी श्रेय जाना चाहिए। रशीद एक सामान्य परिवार से आते हैं, लेकिन उन्होंने अपने बेटे को कभी भी बड़े सपने देखने से नहीं रोके।
बलिशा जैसे लोगों के साथ सबसे अच्छी बात तो यह होती है कि उनके पास खोने के लिए कुछ नहीं होता। बलिशा जैसे लोगों के साथ सबसे अच्छी बात यह होती है कि उनका खोने के लिए कुछ नहीं वाला रवैया होता है। अब ipl 2023 के मिनी ऑक्शन में 20 लाख की बेस प्राइस पर बिकने वाले रशीद अगर कुछ भी नहीं कर पाते तो कम से कम उनके पेरेंट्स और परिवार के लिए कुछ पैसे तो जरूर मिल जाएंगे। हालांकि उम्मीद यह है कि खिलाड़ी ipl में शानदार परफॉर्मेंस दे सकता है। अंडर 19 विश्व कप में इस खिलाड़ी का शानदार प्रदर्शन रहा है।